Om Shanti. आज दिनांक 31 january 2023, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम हो मोस्ट लक्की बच्चे, क्योंकि तुम्हारे सम्मुख स्वयं बाप है, वह तुम्हें सुना रहे हैं। बाबा समझाते, मीठे बच्चे, तुम हो मोस्ट लक्की बच्चे, क्योंकि तुम्हारे सम्मुख स्वयं बाप है, वह तुम्हें सुना रहे हैं। अर्थात जिसे सारी दुनिया ढूंढ रही है, ठोकरें खा रही है, भटक रही है, कितना पैसा खर्च कर रही है, लेकिन बाबा मिला हम बच्चों को। बाबा कहते, तुम ऐसे भाग्यवान बच्चे हो, कोटों में कोई और कोई में भी कोई हो, जिसे स्वयं भगवान आकर सम्मुख बैठ ज्ञान सुनाते हैं, राजयोग सिखाते हैं। बाबा ही हम बच्चों को सतयुगी स्वराज्य देते हैं। तो बाबा कहते, तुम हो ऐसे मोस्ट लक्की बच्चे, क्योंकि तुम्हारे सम्मुख स्वयं भगवान बाप आए हैं और तुम्हें यह सुना रहे हैं, स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं, राजयोग सिखा रहे हैं। बाबा कहते, संगम पर ही एक बार मैं आता हूं और तुम बच्चों को ब्रह्मा मुख द्वारा एडॉप्ट करता हूं, तो पांच हजार वर्ष के बाद तुम फिर बच्चों से मिलता हूं। तुम ही ऐसे मोस्ट बिलवेट लक्की बच्चे हो जिन्हें बाप सम्मुख आकर पढ़ाते हैं। प्रश्न किया बाबा ने, भक्ति मार्ग का कौन सा संस्कार अभी तुम बच्चों में नहीं हो सकता और क्यों? भक्ति मार्ग का कौन सा संस्कार अभी तुम बच्चों में नहीं हो सकता, क्यों? उत्तर में बाबा समझाते, भक्ति मार्ग में जिस भी देवी या देवता के पास जाएंगे उनसे कुछ ना कुछ मांगते ही रहेंगे। किसी से धन मांगेंगे, किसी से पुत्र मांगेंगे। यह मांगने के संस्कार अभी तुम बच्चों में नहीं हो सकते, क्योंकि बाप ने संगम पर तुम्हें कामधेनु बनाया है। तुम बाप समान सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाले हो। तुम स्वयं के प्रति कोई आशा नहीं रखते।
तुम जानते हो फल देने वाला एक ही दाता बाप है, जिसे याद करने से सब प्राप्तियां हो जाती हैं, इसलिए मांगने के संस्कार समाप्त हो जाते हैं। संगम युग पर स्वयं भगवान पिता परमात्मा ब्रह्मा तन में आकर हम बच्चों को अपना बच्चा बनाते और सर्व खजानों का मालिक बना देते, जो 21 जन्मों तक हम अखुट खजानों से संपन्न रहते, संतुष्ट रहते। तो बाबा कहते, तुम बच्चों को मैं ऐसा कामधेनु बनाता हूं जो तुम तिरसठ जन्मों तक भक्ति मार्ग में भी सर्व आत्माओं की इच्छा मनोकामनाएं पूर्ण करते हो। और अभी बाबा जो स्वर्ग की सुख की दुनिया की स्थापना करते, उसमें भी तुम बच्चे निमित्त बनते हो। तो बाबा कहते, तुम्हारे मांगने के संस्कार नहीं हो सकते, क्योंकि तुम दाता पिता की मास्टर दाता संतानें हो। हर आत्मा को कुछ ना कुछ देते हो, क्योंकि ब्राह्मणों का काम ही है सेवा करना, कुछ ना कुछ देते जाना। तो बाबा कहते, अखुट खजाने हैं, देते जाओ, ऐसे संपन्न संपूर्ण बन जाओगे जो कभी भी तुम्हारे खजाने खत्म नहीं होंगे। तुम ही वो श्रेष्ठ आत्माएं हो जो सतयुग में देवी देवता बनते हो। तुम्हारे मांगने के संस्कार अभी संगम युग से ही खत्म हो जाते हैं। गीत सुनाया बाबा ने, ओम नमो शिवाय, ओम शांति। भगवानुवाच। अब अच्छी रीति समझकर फिर समझाने के लिए एक गीता शास्त्र ही है। शास्त्र तो बनाया है मनुष्यों ने, परंतु राजयोग मनुष्य नहीं सिखाते। बाप कहते हैं, मैंने ही पांच हजार वर्ष पहले भी तुम भारतवासी सिकिल देह बच्चों को राजयोग सिखलाया था। सिकिल देह का अर्थ तो समझाया है कि तुम ही पूरे चौरासी जन्म लेकर फिर आए मिले हो। पांच हजार वर्ष पहले भी तुम मिले थे और तुम आकर ब्रह्मा मुख वंशावली अर्थात ब्राह्मण ब्राह्मणी बने थे। बाप डायरेक्ट बोलते हैं, वह गीता पाठी आदि यह बातें नहीं कहेंगे। बाप डायरेक्ट समझा कर गए थे, फिर भक्ति मार्ग से शास्त्र बनाते हैं। अब ड्रामा पूरा होता है, फिर बाप आया है, कहते हैं बच्चों को, कौन से बच्चे?
कहते हैं खास तुम और आम सारी दुनिया, तुम अभी सम्मुख हो, तुमको बाबा ने अपना परिचय दिया है। यह राजयोग तुमको और कोई सिखला ना सके। बाप ने ही पहले योग सिखलाया था, अब सिखला रहे हैं, जिससे तुम फिर राजाओं का राजा बनेंगे और कोई स्वर्ग का मालिक बना ना सके। मैं तुम्हारा बाप आया हूं फिर से तुमको राजयोग सिखलाने। अच्छा, अब बाबा तुमको झाड़ पर समझाते हैं। यह समझानी भी बहुत जरूरी है। इसको कल्प वृक्ष कहा जाता है। बाप कहते हैं यह मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ कल्प वृक्ष है। वह गीता, बाबा कहते वह गीता सुनाने वाले कहेंगे भगवान ने यह कहा था, और तुम कहेंगे भगवान कह रहा है। यह है मनुष्य सृष्टि का झाड़। इसमें कोई फल फ्रूट आम आदि नहीं है। उस फल फ्रूट का झाड़ जो होता है उसका बीज नीचे, झाड़ ऊपर होता है। इनका बीज ऊपर और झाड़ नीचे है। कहते भी हैं ईश्वर ने हमको पैदा किया है, अर्थात बाप ने बच्चे दिए हैं, बाप ने धन दिया है। बाबा आप हमारे सब दुख दूर करो। बाबा बाबा कहते रहते हैं। लक्ष्मी नारायण के आगे जाते हैं, उससे भी मांगते हैं, महालक्ष्मी हमको धन दो। यह सब मांगने के संस्कार जगत अंबा से कोई पुत्र मांगेंगे तो कोई कहेंगे हमारी बीमारी दूर करो। लक्ष्मी के आगे ऐसी आशाएं नहीं रखेंगे, उनसे सिर्फ धन मांगेंगे। यह तो तुम जानते हो जगत अंबा सो लक्ष्मी, सो फिर चौरासी जन्मों का चक्र लगाकर जगत अंबा बनती है। झाड़ में देखो जगत अंबा बैठी है, यही फिर महारानी बनेगी जरूर। तुम बच्चे भी राजधानी में आएंगे। तुम कल्प वृक्ष के नीचे बैठे हो, संगम पर फाउंडेशन लगा रहे हो। कामधेनु के तुम बच्चे ही सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाले हो। तुम भारत माता शक्ति सेना हो, इसमें पांडव भी हैं। बच्चों को समझाया गया है कि याद एक बाप को ही करना है, देने वाला एक बाप ही है। भल तुम किसकी भी भक्ति करो, किसको भी याद करो, परंतु फल देने वाला फिर भी एक ही दाता है, वही सब कुछ देता है। भक्ति मार्ग में तुम लक्ष्मी नारायण की, श्री कृष्ण की पूजा करते हो।
कृष्ण को झुलाते भी हो, प्यार करते हो, उनसे तुम क्या मांगेंगे? तुम चाहते हो हम उनकी राजधानी में जाएं अथवा हमको श्री कृष्ण जैसा बच्चा मिले। गाते हैं भजो राधे गोविंद चलो वृंदावन, जहां राज्य भाग्य करते थे बेकुंड में, उस समय कोई भी अप्राप्ति नहीं होती। श्री कृष्ण के राज्य को याद करो तो बाबा कहते श्री कृष्ण के राज्य को याद तो बहुत करते हैं। भारत में जब श्री कृष्ण का राज्य था तो और कोई राज्य नहीं था। अब बाप आए हैं, कहते हैं चलो कृष्णपुरी में चलकर श्री कृष्ण की पत्नी बनो या राधे का पति बनो, बात एक ही है। वहां विष नहीं मिलेगा, वह है ही संपूर्ण निर्विकारी दुनिया। अभी तुम स्टूडेंट हो, पढ़ रहे हो नर से नारायण बेगर से प्रिंस बनने के लिए। यहां भल कोई करोड़पति है, पचास करोड़ हैं, लेकिन तुम्हारी भेंट में वह गरीब है, क्योंकि यह सब उनका धन मिट्टी में मिल जाना है, कुछ भी साथ नहीं जाएगा, हाथ खाली जाएंगे। तुम तो हाथ भरतू करके जाते हो इक्कीस जन्मों के लिए। अभी तुम राजयोग सीख रहे हो, फिर सतयुग में आकर राज्य करेंगे। तुम पुनर्जन्म लेते वर्णों में आते रहते हो। सतयुग में है सोलह कला, त्रेता में है चौदह कला। फिर भक्ति मार्ग शुरू होता है, फिर इब्राहिम बुद्ध आते हैं। क्राइस्ट के तीन हजार वर्ष पहले देवी देवताओं का राज्य था। अब सारा झाड़ जड़ जड़ीभूत अवस्था को पाया हुआ है। अभी तुम कल्प वृक्ष के नीचे संगम पर बैठे हो। इसको कहा जाता है कल्प का संगम अथवा कलयुग और सतयुग का संगम। सतयुग के बाद त्रेता, फिर त्रेता के बाद द्वापर और फिर कलयुग का संगम। कलयुग के बाद फिर सतयुग जरूर आएगा, बीच में संगम जरूर चाहिए। कल्प के संगम युगे बाप आते हैं, उन्होंने कल्प अक्षर बदल सिर्फ युगे युगे लिख दिया है। बाप कहते हैं मैं निराकार परमपिता परमात्मा ज्ञान का सागर हूं। भारत में ही शिव जयंती गाई जाती है। श्री कृष्ण तो ज्ञान दे ना सके, तुम कहते हो हम स्वर्ग में श्री कृष्ण के साथ मिलेंगे। बाप कहते हैं भक्ति में श्री कृष्ण का साक्षात्कार मैं तुमको कराता हूं। कृष्ण जयंती पर बहुत प्रेम से उनको झूला झुलाते हैं, पूजा करते हैं। उनको जैसे सच सच श्री कृष्ण दिखाई पड़ता है, साक्षात्कार होगा। कृष्ण का चित्र होगा तो उनको भी उठाकर बाकी पहनेंगे। भक्ति मार्ग में मैं ही मदद करता हूं, दाता मैं हूं। लक्ष्मी की पूजा करते हैं, अब वह तो है ही पत्थर की मूर्ति, वह क्या देगी? देना फिर भी मुझे ही पड़ता है। साक्षात्कार भी मैं ही कराता हूं। यह भी ड्रामा में नोंद है। जैसे कहते हैं परम पिता परमात्मा के हुक्म से पत्ता पत्ता हिलता है, क्योंकि वह समझते हैं पत्ते पत्ते में परमात्मा है। क्या परमात्मा बैठ पत्ते को हुक्म करेगा? यह तो ड्रामा बना हुआ है। अभी तुम जैसी एक्ट कर रहे हो, वह कल्प के बाद फिर तुम ऐसे ही करेंगे। जो कुछ शूटिंग में शूट हुआ वही चलेगा, उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ सकता। ड्रामा को भी अच्छी रीति समझना है। बाप समझाते हैं बेहद का सुख कल्प कल्प भारत को ही मिलता है, परंतु जो ब्राह्मण बनते हैं वही वर्णों में आते हैं, चौरासी जन्म लेते हैं, फिर औरों के जन्म नंबरवार कम होते जाएंगे। कितने छोटे छोटे मठपंथ हैं, भल उन्हों की महिमा है क्योंकि पवित्र हैं। स्वर्ग का रचयिता तो है बाप, और कोई मनुष्य थोड़े ही स्वर्ग में रचेगा। फिर राजयोग भी कोई सिखलाएगा। अभी तुम श्री कृष्णपुरी में जाने के लिए राजयोग सीख रहे हो। पुरुषार्थ हमेशा ऊंचा करना चाहिए। तुम कहते हो श्री कृष्ण जैसा बच्चा मिले, श्री कृष्ण जैसा पति मिले, श्री कृष्ण ही श्री नारायण बनता है। फिर श्री कृष्ण जैसा क्यों कहते हैं? तुमको तो कहना चाहिए नारायण जैसा पति मिले। नारद ने भी कहा हम लक्ष्मी को वरें, राधे के लिए नहीं कहा।
बाप समझाते हैं तुमको कृष्णपुरी में चलना है तो खूब पुरुषार्थ करो। वह है श्री कृष्ण का देवीय कुल, कंस का है आसुरी कुल। तुम अभी हो संगम पर। शूद्र संप्रदाय तो ब्राह्मण ब्राह्मणी कहला ना सके। जो ब्राह्मण ना कहलाए वह शूद्र वर्ण के हैं। भारत की ही बात है, भारत ही स्वर्ग बनता, फिर भारत ही नर्क बन जाता है। लक्ष्मी नारायण को भी चौरासी जन्म ले रजो तमो में आना ही है, जबकि वह भी चक्र में आते हैं। तो बुद्ध आदि वापिस निर्वाण धाम में कैसे जा सकते? कोई तो कह देते श्री कृष्ण सर्वव्यापी है। विधर बाबा कहते जिधर देखो कृष्ण ही कृष्ण है। राम के भक्त कहेंगे राम सर्वव्यापी है, वह कृष्ण को नहीं मानेंगे। बाबा के पास एक राधा पंथी आया था, कहता था राधे ही राधे, राधे हाजिरा हजूर है, तेरे में मेरे में राधे ही राधे। गणेश का पुजारी कहेगा तेरे में मेरे में गणेश ही गणेश। क्रिश्चियन फिर कहते क्राइस्ट गॉड का सन अर्थात बच्चा है। अरे क्राइस्ट सन था तो तुम किसके सन अर्थात बच्चे हो? अनेक मत मतांतर हैं, रास्ता कोई को भी मिलता नहीं, सिर्फ माथा टेकते भटकते रहते हैं। मुक्ति और जीवन मुक्ति भगवान ही देंगे ना, उनसे हम क्या मांगे? कोई को पता ही नहीं, बाप को ना जानने कारण निधन के बन गए हैं। फिर धनी आकर धड़का बनाते हैं। मनुष्य कितने धक्के खाते हैं, समझते हैं भक्ति से भगवान मिलेगा। बाप कहते हैं मैं आता ही हूं अपने समय पर, भल कोई कितना भी पुकारे, परंतु मैं आता हूं संगम पर। एक ही बार भारत को स्वर्ग बनाए, सबको शांति में भेज देता हूं। फिर नंबरवार अपने अपने समय पर आते हैं। जो देवी देवता थे वह भी सब आत्माएं बैठी हुई हैं, फिर से अपना राज्य भाग ले रहे हैं। अभी तो देवी देवता धर्म ही नहीं है, सब अपने को हिंदू कहलाने लग पड़े हैं। ड्रामा अनुसार फिर भी ऐसा होगा, जो कुछ हो चुका है वह फिर रिपीट होगा। फिर ऐसे हम चक्र में आएंगे, इतने जन्म लेंगे। हिसाब निकालो, हर एक धर्म वाले पीछे कितने जन्म लेंगे।
झाड़ पर बाबा कहते समझाना बहुत सहज है, आपे ही मनुष्यों को टच होगा कि कोई की प्रेरणा से यह विनाश ज्वाला की तैयारी हो रही है। यूरोपवासी यादव वंश बनाते हैं, वह भी कहते हैं हमको कोई प्रेरणा देने वाला है। हम जानते हैं कि इससे हम अपने ही कुल का विनाश करते हैं, न चाहते हुए भी यह मौत का सामान बनाते हैं। धीरे धीरे प्रभाव पड़ेगा, धीरे धीरे झाड़ बढ़ता है ना। कोई कांटे से कली, कोई फूल बनते हैं, कोई कोई फूलों को भी तूफान लगता है तो मुरझा जाते हैं। बाबा ने कल्प कल्प कहा था, आश्चर्यवत सुनंती कथंती भागंती हो जाते हैं। अब फिर बाबा खुद कह रहे हैं, हमारे पास आवंती ब्रह्मा कुमार कुमारी बनंती कथंती, फिर भी अहो माया अच्छे अच्छे बच्चों को खावंती, खा गई। आगे चलकर देखना कैसे अच्छे अच्छे बच्चे भी खत्म हो जाते हैं। जो पास्ट हो गया सो फिर अब प्रेजेंट में बाप समझाते हैं, फिर भक्ति मार्ग में शास्त्र बनाएंगे। यह ड्रामा ऐसा बना हुआ है। अब बाप आकर ब्रह्मा द्वारा सभी वेदों शास्त्रों का सार समझा रहे हैं। जो बाबा कहते जो धर्म स्थापन करते हैं उनके नाम पर ही शास्त्र बनाते हैं, उनको धर्मशास्त्र कहा जाता है। देवी देवता धर्म का शास्त्र एक ही गीता है। हरेक धर्म का एक शास्त्र होना चाहिए। श्रीमद् भागवत गीता ठीक है, भगवानुवाच है। भगवान ने आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना की। यह है सबसे प्राचीन धर्म। बाबा कहते हरेक धर्म का अपना अपना शास्त्र है और पढ़ते रहते हैं। अभी तुम देवता बनते हो लेकिन तुमको शास्त्र पढ़ने की दरकार नहीं, वहां शास्त्र होता ही नहीं। यह सब खत्म हो जाएंगे, फिर गीता कहां से आई? द्वापर में बैठ मनुष्यों ने बनाई। जो गीता अभी है फिर भी वही गीता खोज कर निकालेंगे। जैसे कल्प पहले बनाई है वैसे फिर यह शास्त्र बनेंगे। भक्ति मार्ग की सामग्री बनती ही जाएगी। बाप समझाते हैं सिकिलदेह बच्चे, मुझ बाप की श्रीमत पर चल, श्रेष्ठ बनो। तुम अभी संगम पर राजयोग सीख रहे हो, जबकि कलयुग को सतयुग बनाना है।
उन्होंने कल्प की आयु लंबी बनाए सभी को घोर अंधियारे में डाल दिया है। मनुष्य तो मूंझे हुए हैं, जबकि कलयुग को सतयुग बनाना है। उन्होंने कल्प की आयु लंबी बताए सभी को घोर अंधियारे में डाल दिया है। मनुष्य तो मूंझे हुए हैं। ड्रामा अनुसार तुम बच्चों को ही बेहद के बाप से वर्षा लेना है। बाबा ने बहुत युक्तियां बताई हैं। सिर्फ बाबा को याद करो, चार्ट रखो, भोजन बनाते समय भी याद करो। भोजन बनाते समय पति बच्चा याद पड़ता है तो शिव बाबा क्यों नहीं पढ़ सकता? यह तुम्हारा काम है। बाबा बुद्धि की सीढ़ी देते हैं, फिर चढ़ो ना चढ़ो यह तुम्हारा काम है। जितना याद करेंगे उतनी सीढ़ी चढ़ते जाएंगे, नहीं तो इतना सुख नहीं मिलेगा। अच्छा, मीठे मीठे शिथिल देह अर्थात पांच हजार वर्ष के बाद फिर आए मिले हुए बच्चों को नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी मीठे मीठे रूहानी बाप का रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहली पॉइंट, कृष्णपुरी में चलने के लिए पुरुषार्थ बहुत अच्छा करना है। शूद्रपन के संस्कारों को परिवर्तन कर पक्का ब्राह्मण बनना है। कृष्णपुरी में चलने के लिए पुरुषार्थ बहुत अच्छा करना है। शूद्रपन के संस्कारों को परिवर्तन कर पक्का ब्राह्मण बनना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, बुद्धि बल से याद की सीढ़ी पर चढ़ना है। सीढ़ी चढ़ने से ही अपार सुख का अनुभव होगा। बुद्धि से याद की सीढ़ी पर चढ़ना है, सीढ़ी चढ़ने से ही अपार सुख का अनुभव होगा। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, अटेंशन और चेकिंग की विधि द्वारा व्यर्थ के खाते को समाप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। अटेंशन और चेकिंग की विधि द्वारा व्यर्थ के खाते को समाप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। डिटेल में बाबा समझाते, ब्राह्मण जीवन में व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ बोल, व्यर्थ कर्म बहुत समय व्यर्थ गवा देते हैं।
जिन जितनी कमाई करने चाहो उतनी नहीं कर सकते। व्यर्थ का खाता समर्थ बनने नहीं देता। इसलिए सदा इस स्मृति में रहो कि मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूं। शक्ति है तो जो चाहे वो कर सकते हैं। सिर्फ बार बार अटेंशन दो। जैसे क्लास के समय व अमृत बेले को याद के समय अटेंशन देते हो, ऐसे बीच बीच में भी अटेंशन और चेकिंग की विधि अपना लो तो व्यर्थ का खाता समाप्त हो जाएगा। स्लोगन में बाबा कहते राज ऋषि बनना है तो ब्राह्मण आत्माओं की दुआओं से अपनी स्थिति को निर्विघ्न बनाओ। राज ऋषि बनना है तो ब्राह्मण आत्माओं की दुआओं से अपनी स्थिति को निर्विघ्न बनाओ। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य। ओम शांति।